हेलो एवरीवन, दो वर्ब के बीच में टू का यूज कैसे करते हैं ये तो आपको बखूबी आता है, लेकिन मैंने ऑब्जर्व किया है कि आप लोग दो वर्ब के बीच में एंड का यूज नहीं करते हैं। मतलब आप ऐसे सेंटेंसेस नहीं बोलते हैं जिनमें दो वर्ब के बीच में एंड आता हो, और उसका रीजन साफ है कि आपको इस तरह के सेंटेंसेस बोलने या समझने में थोड़ी सी मुश्किल आती है। आपकी इसी मुश्किल को खत्म करने के लिए आज मैं ऐसे सेंटेंसेस लाया हूं जिसमें दो वर्ब के बीच में एंड होता है। वीडियो बहुत छोटा है लेकिन बहुत काम का है, ध्यान से देखिएगा, तुरंत सीख जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Go and see who is at the door. जाकर देखो दरवाजे पे कौन है। I'll try and find out what's going on. मैं कोशिश करके पता करूंगा क्या हो रहा है। मैं कोशिश करके पता करूंगा क्या हो रहा है। I'll try and find out what's going on. Come and see it yourself. Come and see it yourself. आओ खुद आकर इसे देख लो या आकर खुद इसे देख लो। She was beaten up and forced to strip. She was beaten up and forced to strip. उसे पीट कर कपड़े उतारने के लिए मजबूर किया गया। She was beaten up and forced to strip. उसे पीट कर कपड़े उतारने के लिए मजबूर किया गया। Habit will help you begin and finish the work. Habit will help you begin and finish the work. आदत आपको काम शुरू करके खत्म करने में मदद करेगी। I stopped and looked at her. मैंने रुककर उसे देखा, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं मैं रुका और मैंने उसे देखा। I'll go and ask him why he did it. मैं जाकर उससे पूछूंगा उसने ऐसा क्यों किया। Think and decide. सोचो और निर्णय लो। Forgive and forget. Forgive and forget. माफ करो और भूल जाओ या माफ करके भूल जाओ। If you want to speak fluent English, read and think English sentences. If you want to speak fluent English, read and think English sentences. अगर आप धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, अंग्रेजी वाक्यों को पढ़ें और सोचें। How should I meet and talk to people? How should I meet and talk to people? मैं लोगों से कैसे मिलकर बात करूं, या फिर मुझे लोगों से मिल कैसे मिलकर बात करनी चाहिए, या एक और तरीका है, मैं लोगों से मुझे लोगों से कैसे मिलना चाहिए और उनसे कैसे बात करनी चाहिए। Plan and work accordingly.
योजना बनाकर उसके अनुसार काम करो। That is all friends for today. I am sure you liked all these sentences and now you will start speaking those kind of sentences in which and word will come between two verbs. Thank you friends for watching this video. Bye friends.